यूट्यूब के इस चैनल में हम सभी अभ्यर्थियों का स्वागत करते हैं। स्कूलों में शिक्षक नहीं, कैसे हो पढ़ाई? चालू शैक्षणिक सत्र को सात माह बीतने जा रहे हैं, किंतु बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के दो लाख से ज़्यादा पद खाली पड़े हैं। शिक्षकों की कमी और पाठ्य पुस्तकों की पर्याप्त उपलब्धता नहीं होने से बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है। इस सच्चाई से सरकार भी अवगत है और अभिभावक भी। मगर वर्ष 2019 से शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया लंबी खिंच रही है। छः हज़ार प्रधानाध्यापक के पद खाली। प्रदेश के विद्यालयों में केवल शिक्षकों की कमी ही नहीं है, बल्कि माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों के छः छः हज़ार पद खाली हैं। ऐसे में शिक्षकों को अब प्रभार सौंपकर विद्यालयों को संचालित कराया जा रहा है। यह स्थिति चिंताजनक है, जबकि सरकार द्वारा शिक्षा व्यवस्था में सुधार हेतु बजट का सर्वाधिक इक्यावन हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। शिक्षा विभाग के मुताबिक राज्य के इकहत्तर हज़ार आठ सौ तिरसठ प्रारंभिक विद्यालयों में अस्सी हज़ार पद खाली पड़े हैं। सबसे बुरा हाल तो प्रत्येक पंचायत में खोले गए माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों की पढ़ाई है, जहां शिक्षकों के लिए स्वीकृत पदों में एक लाख बीस हज़ार पद खाली हैं। नौ हज़ार तीन सौ साठ ऐसे माध्यमिक विद्यालयों में बच्चों की पढ़ाई कैसे हो रही है, इसकी सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है। शिक्षकों की कमी का सीधा असर छात्र छात्राओं की पढ़ाई पर पड़ रहा है। शिक्षा विभाग का कहना है कि राज्य में दो लाख रिक्त पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति नवंबर में आरंभ होगी और अगले सत्र में विद्यालयों में शिक्षकों की उपलब्धता सुनिश्चित। शिक्षक छात्र औसत का निर्धारण। केंद्र सरकार ने बिहार को आगाह किया है कि विद्यालयों में खाली पदों पर शिक्षकों की नियुक्तियाँ सुनिश्चित की जानी चाहिए। हाल में शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग ने शिक्षकों के खाली पदों को भरने और कक्षाओं में शिक्षक छात्र औसत के अनुसार पदों का पुनर्निर्धारण करने का कार्य सुनिश्चित करने को कहा है। साथ ही इसी औसत के आधार पर सहायक अध्यापकों और प्रधानाध्यापकों की तैनाती के निर्देश दिए हैं। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत प्राथमिक विद्यालयों के कक्षाओं में 30 बच्चों को पढ़ाने के लिए एक शिक्षक उपलब्ध होना चाहिए। वहीं मध्य विद्यालयों के कक्षाओं में 35 बच्चों पर एक शिक्षक का मानक निर्धारित है। इसके अतिरिक्त मध्य विद्यालयों के कक्षाओं में गणित, विज्ञान, भाषा और सामाजिक विषय पढ़ाने के लिए एक एक टीचर की ज़रूरत होती है। मगर प्रदेश के विद्यालयों में सबसे ज़्यादा गणित और विज्ञान के शिक्षकों के ही पद खाली पड़े हैं। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आगे की अपडेट के लिए हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े रहें। धन्यवाद।